वेल हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं यार माफ़ी मांगना चाहूँगा, तहे दिल से माफ़ी मांगना चाहूँगा कि इतने करीबन डेढ़ महीना हो गया एक भी वीडियो नहीं आई। वीडियो शुरू करने से पहले स्टार्टिंग में थोड़ी सी बात बता देता हूँ कि मैं अपनी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स में फंसा हुआ था जिनके चलते वीडियो नहीं आई। बट अभी डेढ़ महीना इंतज़ार करने के बाद प्रॉब्लम्स में थोड़ा बहुत सुधार हुआ है और तब जाके मुझे लगा कि यार अब इससे ज़्यादा वेट करूँगा प्रॉब्लम के सुधरने का तो बहुत ज़्यादा टाइम निकल जाएगा। तो अपन लोग वापस आ चुके हैं और अब से डेली की वीडियोस आएंगी। और नॉर्मली मुझे टाइम अभी रात को ही मिल पा रहा है वीडियोस बनाने के, दिन में मैं नहीं बना पा रहा हूँ। तो टाइम देखोगे तो अभी भी करीबन एक बज रहा है रात का, तो इसी टाइम वीडियो बनेगी। अब नॉर्मली मैं टाइम पे पोस्ट कर दिया करूँगा डेली रात को वीडियो बना के। तो अभी जो मेरा रिसेंट प्रोजेक्ट आया था राग ओरिजिनल्स पर, zara zara बेसिकली कवर सॉन्ग है, और तो उसकी ये प्रोजेक्ट स्टडी है। और इसमें मैं बताने वाला हूँ कि मैंने कैसे कुछ चीज़ें यूज़ की हैं, कैसे इस प्रोजेक्ट को मैंने बनाया है, ठीक है। और मतलब बहुत सारे लोगों को काफ़ी पसंद आया ये सॉन्ग, मतलब काफ़ी अच्छा सॉन्ग है, सिंगर भी काफ़ी प्रोफेशनल है। और तो चलिए पता करते हैं कि क्या कुछ इसमें है और कैसे मैंने, बहुत ही सिंपल सूदिंग सॉन्ग है। मतलब इससे ये पता चलता है कि हम, हमें किस, कोई भी सॉन्ग बनाने के लिए ज़्यादा चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम कम चीज़ें भी डालते हैं और सही टेक्निक के साथ डालते हैं, सॉन्ग बहुत अच्छा बन सकता है। हम सबसे पहले अपनी वोकल प्रोसेसिंग देखेंगे, ठीक है। जो मेरे वोकल्स हैं वो कुछ इस तरीके के हैं।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार है दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर।
फुल सॉन्ग का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो जाके देख सकते हो। पहले प्रोजेक्ट स्टडी देख लो, फिर जाके आराम से देख लेना। तो ये मेरा वोकल है। अभी यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे मेरा वोकल। मैं फर्स्ट ट्रैक पे रखना प्रेफर करता हूँ। तो यहाँ पे मेरा वोकल है। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं की, बिल्कुल सूदिंग, मतलब ऐसा रखा है कि वोकल की जो एक नेचुरल फीलिंग है वो ख़राब ना हो जाए कहीं से भी। तो मैंने कोशिश किया है कि इस पर सबसे पहले मैंने यूज़ किया इस पर एक लिमिटर। और नॉर्मली एक बार इफ़ेक्ट सारे बंद करके ही देख लेते हैं। हमने सारे इफ़ेक्ट्स बंद कर दिए हैं और यहाँ से भी मैं सारे इफ़ेक्ट्स बंद कर देता हूँ, फिर मैं बताता हूँ मैंने क्या क्या यूज़ किया है। और रिवर्ब वगैरह भी सब मैंने बंद कर दिया। तो ये नेचुरल कुछ ऐसा साउंड करता है।
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार है दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर।
एक तो सबसे पहली चीज़ इसमें क्लैरिटी नहीं है, दूसरी वो सिंगर ने अच्छा गाया है पर फिर भी कहीं ना कहीं छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं, वो मिस्टेक्स हम फिक्स करेंगे। क्योंकि देखो यार आज के टाइम में जो अगर आप अगर आज के टाइम में आपको अगर कंपटीशन करना है और सिंगर्स के साथ, या फिर जो हमारा डो होता है उसमें जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके बराबर की आवाज़ चाहिए, तो उसमें प्रोसेसिंग अच्छी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एक स्टेबल प्रोसेसिंग होनी। तो अभी हम एक एक इफ़ेक्ट ऑन करेंगे और पता करेंगे कैसा इफ़ेक्ट आ रहा है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे मैंने लिमिटर यूज़ किया है,
मैं भूला नहीं हँसी मुलाकातें,
हमने यहाँ पर लिमिट कर दिया है इसे। यहाँ पर अभी हम ई क्यू ऑन करेंगे। मैंने इसकी जो फ्रीक्वेंसी एक्सेस में थी वो सारी घटा दी हैं और जो सही थी उनको वैसे ही छोड़ दिया है। उसके बाद मैंने यूज़ किया इसमें हल्का सा ऑटो ट्यून। बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी ऑटो ट्यून की इसमें, पर मैंने डाल दिया फिर भी कि चलो एटलीस्ट वोकल थोड़ा सा अगर कोई गड़बड़ी होगी कहीं पे तो ये संभाल लेगा उसके, वरना ज़रूरत नहीं थी। सिंगर अच्छा है तो ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं थी, बस एक फ़ील के लिए मैंने इसमें डाल दिया है। ऐसा कुछ नहीं है कि इसके बेस पर ही सिंगर गा रहा है, सिंगर ने ऑलरेडी अच्छा गाया है। और उससे पहले मैं मैनुअल पिचिंग भी कर चुका हूँ इसमें, तो उसमें भी मैंने काफ़ी मिस्टेक्स उसकी इम्प्रूव कर दी हैं। ओके, और यहाँ पर मैंने कुछ फ्रीक्वेंसीज एनहेंस की हैं। अभी यहाँ पर देख लो कौन कौन सी फ्रीक्वेंसीज मैंने एनहेंस की हैं। हल्का सा मैंने यहाँ पे बेस बढ़ाया है क्योंकि वॉइस में ऑलरेडी बेस था, बट पिछली जो मैंने अपनी इक्वलाइज़र यूज़ किया उसमें बेस कट हो गया था, तो हमें अपने एंड से अलग से डालना पड़ा बेस। यहाँ हाई एंड मैंने थोड़ा सा और बढ़ाया है और यहाँ पर हाई मिड्स बढ़ाए हैं कुछ, और कुछ मैंने मिड्स बढ़ाए हैं। और यहाँ पर लो मिड को मैंने सेम टू सेम जहाँ पे था वैसे ही रखा है। उसके बाद मैंने यूज़ किया फैब फिल्टर सैटन। तो इसका वोकल का एक टेक्सचर बनाने में बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है। देखो इसमें मैंने सिर्फ उन्हीं फ्रीक्वेंसीज़ पे, बेसिकली सैटन क्या करता है, ये एक सैचुरेशन टूल है, और ये मैंने सिर्फ उन्हीं फ्रीक्वेंसीज़ पर सैचुरेशन यूज़ किए जिन पे मुझे ज़रूरत थी, ना कि उन पे मतलब ओवरऑल ट्रैक पर, मतलब ओवरऑल मेरे वोकल पे मैंने सैचुरेशन यूज़ नहीं किए, सिर्फ उन्हीं स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसीज़ को मैंने टारगेट किया है जिनको मुझे एक अच्छी हार्मोनिक फील देनी थी। इसका ये फ़ायदा है, हम किसी भी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर हम अटैक कर सकते हैं सैचुरेशन का।
बेचैन करके मुझको, मुझसे तू ना फिर नजर।
और एक बात और मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे, जब वोकल का रॉ फॉर्मेट आया था तो उसमें एक तो नॉइज़ थी, दूसरा, बैकग्राउंड में आवाज़ें आ रही थी, जैसे कोई बच्चा खेल रहा है या फिर कुछ बाहर चीज़ें चल रही हैं। तो अभी वोकल तो अच्छा था, अच्छे माइक से रिकॉर्ड हुआ, रोड एन टी वन से वोकल रिकॉर्ड हुआ है। बट प्रॉब्लम क्या थी उसमें कि बैकग्राउंड में जो नॉइज़ आ रही थी उस पर मुझे डी नॉइजिंग नहीं करनी थी वोकल पे, क्योंकि एक जो क्रिस्प होता है ना नेचुरल वोकल का, वो चला जाता अगर मैं ये चीज़ कर देता तो। तो मैंने ट्राई किया कि मैं इस पर एक नॉइज़ गेट लगा देता हूँ। नॉइज़ गेट से क्या हुआ, सिर्फ वो नॉइज़ जो आ रही है वोकल ख़त्म होने के बाद वो कट होगी, बाकी की फ्रिक्वेंसीज वैसे की वैसी रहेंगी, कोई क्रिस्प नहीं जाएगा वोकल से। तो मुझे ये फ़ायदा हो गया नॉइज़ गेट। मैंने सिंपल अपना लिमिटर से ही नॉइज़ गेट लगा दिया, कोई एक्सेसिव बाहर थर्ड पार्टी प्लगइन मैंने यूज़ नहीं किया नॉइज़ गेट के लिए। और इसमें मैंने ऑलमोस्ट मतलब सारे स्टॉक ही यूज़ किए, कुछ एक इक्का दुक्का प्लगइन्स मैंने बाहर का यूज़ किया है। और उसके बाद वोकल एनहेंसर, थोड़ा सा वोकल में क्रिस्प देने के लिए मैं अक्स-, अक्सर यूज़ कर लेता हूँ इसको, बट सिर्फ उन्हीं वोकल्स में जिनमें मुझे ज़रूरत है क्रिस्प देने की।
रूठेगा ना मुझसे मेरे माहिया ये वादा कर।
और अभी यहाँ पर मैंने T D R Nova de aging के लिए, क्योंकि सिंपल सी बात है अगर फ ब स के साउंड आएंगे तो फिर वहाँ पर डी एजिंग की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद हमने एक और कंप्रेसर यूज़ किया। ओवरऑल जो, जो साउंड बन के आ रहा है, नॉर्मली मैं स्टार्टिंग में कंप्रेशन यूज़ कर लिया था तो एक लेवल में साउंड आ गया, बट कहीं ना कहीं जाके वो साउंड फिर से थोड़ा सा हल्का फुल्का जब मैंने और चीज़ें लगाई, जो जैसे मैंने सैटर्न लगाया उसमें वो साउंड थोड़ा सा दाएं बाएं हो सकता था, इसलिए मैंने लास्ट में एक कंप्रेशन और लगा दिया। उसके बाद मैंने यहाँ से बेसिकली मैंने यहाँ से इसको डायरेक्ट राउट कराया, इससे सेंड में जा रहा है, सेंड से मास्टर ट्रैक में जा रहा है ये। उसके बाद पैन करा दिया मैंने, पैनिंग ट्रैक्स में भेजा है इनको, तो दो सिग्नल इसके मैंने पैनिंग ट्रैक में भेजे हैं और उनको आपस में पैन करा दिया है ताकि थोड़ा सा हल्का सा इसमें मोनो इफेक्ट आए और वोकल बीच में स्टेबल रहे। और उसके बाद इन दोनों ट्रैक्स को पैन करवाने का मैंने डायरेक्ट यहाँ पर नहीं किया इसको मास्टर में, उसको मैंने अलग से सेंड ट्रैक बनाया है, उसमें एक हल्का सा सोसेज फैटनर थोड़ा सा और डिस्टोर्शन ऐड करके उसमें, और मैंने यहाँ पर मास्टर में भेज दिया है। और अभी हम साथ सारे को साथ में सुने
तेरे बिना मुश्किल है जीना मेरा मेरे दिलबर, zara zara bahekta hai.
और अगर हम इसे रिवर्ब के साथ सुने, रिवर्ब मैंने क्या यूज़ किया है एक बार देख लेते हैं। रिवर्ब में मैंने यूज़ किया है, देख लो सेटिंग देख लो क्या यूज़ किया है मैंने। थ्री पॉइंट सिक्स सेकेंड की मैंने इसमें डीके यूज़ की है और इसमें यहाँ पे मैंने ड्राई को इतना रखा है eighty two percent, seventy six percent मैंने वेट रखी है, अर्ली रिफ्लेक्शन हंड्रेड परसेंट ऑलमोस्ट। और यहाँ पर साइज़ मैंने नाइन्टी रखा है रूम का, हाई कट मैंने थ्री पॉइंट फाइव किलो हर्ट्ज़ रखा है, लो कट मैंने टू फिफ्टी थ्री किलो हर्ट्ज़ रखा है और डिफ्यूजन मैंने रखा है नाइन्टी एट, ठीक है। और डिले यहाँ पर सेवेंटी एम एस।
और उसके बाद मैंने यहाँ पर वाला शिमर यूज़ किया है। शिमर की सेटिंग्स देख लो क्या मैंने यूज़ की हैं। बेसिकली हर चीज़ में ये मतलब ऐसे अप्लाई नहीं होगा कि डायरेक्ट यही सेम घुसेड़ दिया, पर हाँ कुछ कुछ अंदाज़ा लग जाता है इस चीज़ से। उसके बाद मैंने इसमें यूज़ किया है यहाँ पर इसकी कुछ फ्रिक्वेंसी तो घटा, शिमर में कुछ नॉइज़ आ रही थी, वाइट नॉइज़ आ रही थी, तो मुझे वो नहीं चाहिए थी। तो अभी हम सुन के देखते हैं कि रिवर्ब के साथ कैसा साउंड करता है।
महकता है आज तो मेरा तन बदन, मैं प्यासा हूँ मुझे भर ले अपनी बाहों में। zara zara बहकता है महकता है आज तो मैं।
पूरा सॉन्ग राग ओरिजिनल्स पे जाके सुन लेना और सब्सक्राइब करना यार, और लाइक भी कर देना, वहाँ सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। और अभी तक तुमने ये वीडियो लाइक नहीं की तो ये भी कर ही दो। अभी हम चल लेते हैं कि हमने म्यूज़िक में क्या क्या चीज़ें यूज़ की हैं। सबसे पहले इंट्रो। इंट्रो मैंने ज़्यादा कुछ नहीं है, मैंने इंट्रो लिया ही नहीं इसके लिए, मैंने डायरेक्ट वोकल शुरू कर दिया एक राइज़र के साथ, हल्का सा राइज़र, बस सिर्फ ये एक राइज़र ले लिया हमने। और उसके बाद हमने सीधा यहाँ पे अपनी पियानो कॉर्ड शुरू कर दी। कॉर्ड्स कुछ ऐसी हैं, एफ एल पी भी उधर राग ओरिजिनल्स के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी सॉन्ग के नीचे, तो वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, सबके लिए फ्री है, कैसे भी यूज़ करो, रीमिक्स करो, नॉर्मली सॉन्ग को उठा के वापस अपलोड कर दो कुछ एडिट वेडिट करके, नॉर्मली सब मतलब कॉपीराइट फ्री है, नॉर्मली यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। ये मैंने कोड यूज़ किए हैं इसमें। और उसके बाद अभी देख लेते हैं पियानो पे मैंने क्या यूज़ किया है। बड़ा ही सूदिंग पियानो यूज़ किया मैंने इसमें। यहाँ पे मैं हल्की सी इसमें सब बढ़ाए हैं, बेस बढ़ाया है, और यहाँ पे बेस वाला पार्ट हल्का सा मैंने इसका डाउन कर दिया। लो मिड भी मैंने हल्की सी डाउन की है, मिड्स भी मैंने डाउन की हैं इसकी, और जो हाई मिड्स हैं और ट्रेबल है जो इसकी वो मैंने थोड़ी थोड़ी बढ़ा दी है। उसके बाद मैंने सैचुरेशन नोब यूज़ किया है मैंने इसमें। सॉफ्ट ट्यूब का बेसिकली एक फ्री प्लगइन है, तो फ्री की चीज़ों का हम काहे लुत्फ़ ना उठाएं, तो जो मुफ्त में मिलता है तो हम ले सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं है। यहाँ पे मैंने कंप्रेशन यूज़ किया आखिरी में। यहाँ पे एक रिवर्ब टू यूज़ किया है मैंने, इसका देखो, इसकी सेटिंग देख लो मैंने क्या की है, पोज करके देख लेना। ओके, तो ऐसा सूदिंग बिल्कुल ऐसे स्मूथ फील देता है। उसके बाद यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट में कौन सी लाइब्रेरी यूज़ की है मैं बता देता हूँ। यहाँ पे मैं द जेंटलमैन मैंने लाइब्रेरी यूज़ की। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट की तरफ इसका नॉब को झुका दिया है ताकि और ज़्यादा सॉफ्ट फील आए, एकदम हार्ड फील ना आए, क्योंकि सॉन्ग भी काफ़ी सॉफ्ट है, तो सिचुएशन में कानों में चुभनी नहीं चाहिए कोई भी फ्रिक्वेंसी, तो इसलिए मैंने इसमें ये वाली लाइब्रेरी यूज़ की है। और उसके नीचे मैंने सिंथ पैड्स यूज़ किए हैं।
कॉर्ड्स ऑलमोस्ट सेम सी आएंगी, मैंने कुछ मतलब पियानो में हल्के सी एक दो नोट्स और ऊपर लगाए होंगे, बट यहाँ पर सिंथ में मतलब नॉर्मल कॉर्ड्स ही आएंगी, ज़्यादा कोई एक्सेस में कॉर्ड की ज़रूरत नहीं। और यहाँ पर अगर हम वोकल के साथ सुने,
तड़पाए मुझे तेरी सभी बातें, एक बार है दीवानी झूठा।
उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या यूज़ किया है, यहाँ पे मैंने वोकल चॉप्स बना के उसका एक हल्का सा एक जो बोलते हैं ना एक राइजर टाइप कुछ यूज़ किया है मैंने। और उसके बाद मैंने यूज़ किया यहाँ पर बेस। बेस मैंने फिर नॉर्मल बेस लाइन यूज़ नहीं की, मैंने हल्की सी इसकी एक मेलोडी बनाई है बेस की। अगर ईयरफोन्स में सुन रहे होगे या फिर हेडफोन्स में सुन रहे होगे तो बेस अच्छे से सुनाई दे रहा होगा। तो अगर हम इसे यहाँ पर इसके साथ सुने, बेसिकली बेस ऐसे एग्जैक्ट अपना रोल अदा नहीं करता। जब हमारे वोकल्स आते हैं उनके बैकग्राउंड में जो फीलिंग की ज़रूरत होती है, एक सतह की ज़रूरत होती है, उस सिचुएशन में बेस काम आता है। तो यहाँ पर मैंने बेस लगाया, ये अच्छे से सपोर्ट कर रहा है हमारे वोकल्स को। उसके बाद हम बीट्स देख लेते हैं, बीट्स में मैंने क्या यूज़ किया है। एक बार मैं इनकी मिक्सिंग भी बता देता हूँ मैंने क्या यूज़ किया है पैड्स पे। ये मेरे पैड, यहाँ पर सेम मैंने ई क्यू यूज़ किया है, मैंने हाइज काट दिए हैं, लोज काट दिए हैं, सिर्फ मिड पार्ट रखा है, सैचुरेशन नॉब, यहाँ पर लिमिटर मतलब कंप्रेसर, और उसके बाद बेस में मैंने क्या यूज़ किया। थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग में डिले हो सकता है तो मैनेज कर लेना, क्योंकि यार स्क्रीन रिकॉर्डिंग का टाइम थोड़ा सा हैवी हो जाता है सिस्टम, खासकर प्रोजेक्ट स्टडी में। सारे हाइज काट दिए मैंने, सिर्फ अपना हल्का सा लो मिड बेस और हल्का सा सब रखा है, बाकी सब मैंने काट दिया। और बेस को एक अच्छा टेक्सचर देने के लिए मैंने फैब फिल्टर सैटिन यूज़ किया है, उसकी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसीज़ को टारगेट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे उनकी मैंने बेस फ्रीक्वेंसी और सब फ्रीक्वेंसीज़ को बूस्ट किया है यहाँ पे सेचुरेशन से, और यहाँ पर मैंने कंप्रेशन यूज़ किया है इक्वल बेस के लिए। उसके बाद हम बीट्स पर चलते हैं।
तो यहाँ पर मैंने किक में सैचुरेशन नॉब यूज़ किया है अच्छे हारमोनिक्स देने के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर ई क्यू टू यूज़ किया है यहाँ इसकी हाइज काटने के लिए, हल्की सी मैंने सब्स काटे हैं इसके, और थोड़े से मैंने मिड्स को यहाँ पे बढ़ाया है और थोड़ा हल्के से मैंने बेस बढ़ाया है, और ज़्यादा कुछ चीज़ें मैंने नहीं की इसमें, जो नेचुरल था वैसा छोड़ दिया मैंने किक, नहीं तो फिर ये ऐसा साउंड कर रही थी। उसके बाद हाई हैट्स, हाई हैट्स में मैंने ज़्यादा कुछ स्पेशल नहीं किया है। यहाँ पे मैंने कुछ हाई मिड्स को एनहेंस किया है। उसके बाद मैंने इनकी वॉल्यूम रखी है फोर्टी थ्री, सिक्सटी टू और यहाँ पर थर्टी सेवन क्लैप की। यहाँ पर मैंने स्टीरियो सेपरेशन की है, जो मेरी किक है उसे मैंने हल्का सा यहाँ पर फिफ्टी टू परसेंट मोनो किया है। अगर हम राइट साइड करेंगे तो वो मोनो होएगा, लेफ़्ट साइड करेंगे तो वो स्टीरियो होएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो किक्स हमेशा मोनो होते हैं, तो इस बात का खास कर ध्यान रखें। उसके बाद मैंने यहाँ पर ई क्यू यूज़ किया है मेरे क्लैप में। यहाँ पर क्लैप में मैंने बेस वाला पार्ट काट दिया है, लो मिड्स रखे हैं, मिड रखे हैं और हाई मिड्स मैंने काट दिए हैं और ट्रेबल, ताकि एक अच्छा टेक्सचर आए क्लैप का, ऐसे टक करके साउंड आए, मतलब मज़ा आ जाए बस सुनने में। और यहाँ पे हल्की सी मैंने रिवर्ब दी है, इसको यहाँ से राउट कराया है और यहाँ पे मैंने एट्टी वन परसेंट की यहाँ पर रिवर्ब रखी है अपनी। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक, एक राइज़र यूज़ किया है, ऐसे एकदम से स्पेशल कुछ ऐसा लगे कि हाँ कुछ स्पेशल आने वाला है। अगर हम वोकल्स के साथ सुने इसे,
कर। मैं भूला नहीं हँसी मुलाकातें।
और यहाँ पर ये क्या चीज़ है जो ऐसा अजीब साउंड कर रही है, इसे कहते हैं हम अपनी जो, अगर हिंदी में बोलते कौवों की आवाज़ नहीं होती है, तो क्रो साउंड है ये एक। तो ये मैंने कहाँ से यूज़ किया मैं बता देता हूँ। ये हमारा स्टॉक प्लगइन ही है साइट्रस, इसमें एको क्रोज करके एक प्रीसेट है, वो मैंने लिया है और उसको ही मैंने इतना रख लिया है। इसको ये बेसिकली ऐसे काम करता है, जितना लंबा हम इसे स्लाइड करेंगे उतना ज़्यादा ये क्रो साउंड देगा। तो मैंने इसको हाफ रखा है। तो एक अच्छा एक बैकग्राउंड में एक अच्छी फील देता है कि हाँ कुछ स्पेशल चल रहा है, मतलब कुछ हम चीज़ें यूज़ करते हैं ना बैकग्राउंड में सॉन्ग को एक अच्छा प्रोफेशनल शो कराने के लिए कि हाँ हमने बहुत सारी स्पेशल चीज़ें डाली हैं अभी सॉन्ग में। यहाँ पर एक राइज़र, और यहाँ पर अभी हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ अपने। सेम मैंने यहाँ पर एक बेस यूज़ किया है। ये वाला बेस मैंने बेस लाइन के साथ यूज़ किया है अपनी। अभी हम चलते हैं हमारे ब्रिज पार्ट की तरफ कि ब्रिज में मैंने क्या यूज़ किया है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि मैंने ये वाला ब्रिज कैसे बनाया, तो मैं बता देता हूँ कि मैंने ये वाला ब्रिज कैसे बनाया है। तो इसमें बेसिकली मैंने वोकल चॉप्स यूज़ किए हैं। अगर मैं यहाँ जाऊँ तो मैंने यूज़ किया है स्लाइस एक्स यूज़ किया है यहाँ पे, और मैंने इसमें अपना जो भी मेरा वोकल था वो मैंने स्लाइड करके इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया था। उसके बाद यहाँ पर मैंने
नाम
तो बेसिकली मैंने वोकल चॉप्स पे अभी तक कोई भी ट्यूटोरियल नहीं बनाया। मैं खुद हैरान हूँ ये बात सोच के कि मैंने अभी तक वोकल चॉप्स पे कोई ट्यूटोरियल नहीं बनाया। तो जल्दी मैं बहुत सारे ट्यूटोरियल्स लाऊंगा प्रोफेशनल वोकल चॉप्स के ऊपर। तो ये वाली टेक्निक तो खैर पुरानी है, बहुत सारे लोगों को आती भी होगी, बट और भी काफ़ी सारी टेक्निक्स होती हैं वोकल चॉप्स की, एक ही तरह की नहीं होती। तो इसमें मैंने इस तरह का कुछ वोकल चॉप बनाया है। तो बेसिकली ये किस तरीका है, जैसे कि मेरी नॉर्मल लाइन आती है वो कट्स में चल रही है कि जैसे कि महकता है आज तो मेरा तन बदन, तो इस तरीके से कुछ चल रही है, बट ये चॉप्स में चल रही है लाइन। तो इस सबसे पहले एक लाइन डिसाइड करो, उसके सिमिलर नोट्स चेक करो कि उस लाइन को कैसे आइडेंटिफाई कर रहे हैं वो नोट्स, कि अगर वो नोट्स बज रहे हैं तो कहीं ना कहीं उस लाइन की फील आनी चाहिए। एग्जैक्ट वो लाइन सुनाई नहीं देनी चाहिए, बट कहीं ना कहीं उसकी फील आनी चाहिए। तो उससे उस मेलोडी को मैंने यहाँ पर ट्राई किया है क्रिएट करने का, और वो काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। बट एक चीज़ और होती है इसमें जो मैंने आगे चल के ऑटोमेशन से क्रिएट की है। यहाँ पे मैंने वोकोडेक्स का भी यूज़ किया आगे चल के, और बेसिकली मैंने इसकी ओरिजिनल मेलोडी भी बनाई थी जैसे कि ओरिजिनल सॉन्ग की, बट वो मुझे मुझे ख़ास सूट करी नहीं, तो मैंने उसको यूज़ नहीं किया।
ये ओरिजिनल सॉन्ग पे उन्होंने एक रियल फ्लूट से रिकॉर्ड की है, जो कि और मतलब कंप्यूटर में बनाना वो चीज़ एग्जैक्ट तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि एक रियल फ्लूट की साउंड एग्जैक्ट तरीके से जिस तरीके से उसमें मोड होते हैं उस फ्लूट में, वो क्रिएट करना यार बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मतलब मुश-, बहुत नामुमकिन लगा लो। वो चीज़ क्रिएट फ़िलहाल तक तो पॉसिबल नहीं है वो चीज़ फ्लूट से क्रिएट करनी, ठीक है, जिस तरीके की फ्लूट उसमें बजाई गई है। तो हाँ, हम कुछ कुछ रेप्लिकेट कर सकते हैं, बट एग्जैक्ट वो चीज़ नहीं बना सकते हम उस चीज़ में। तो उसके लिए हमें एक फ्लूट को ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा और एक अच्छा म्यूजिशियन भी चाहिए उसके लिए, तो वो फील नहीं आ पाती है। तो मैंने इसको नहीं रखा, बस ऐसे ही इसको मैंने रख लिया। अगर कोई चाहे तो इसको यूज़ कर सकता है यहाँ पे, अगर डाउनलोड करके हम एफ एल पी को आप देखें तो। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या यूज़ किया है,
तेरी खुली खुली लटों,
यहाँ पे मैंने बेल प्लग यूज़ किया है। तो बेल प्लग में मैंने बस एक ई क्यू यूज़ किया है, उसके बाद मैंने सिर्फ एक किक स्टार्ट यूज़ किया, बस खेल ख़त्म इतने में ही। मतलब लोग सोचते हैं कि अच्छा म्यूज़िक बनाने के लिए पता नहीं क्या कुछ स्पेशली दुनिया की अलग से मिक्सिंग करनी पड़ेगी, ऐसा कुछ नहीं यार। म्यूज़िक के जो पैटर्न्स है ना, वो इस तरीके से अरेंज करो और अपनी इमेजिनेशन ऐसी रखो कि मतलब डिफरेंट पैटर्न्स, तब जाके एक अच्छा म्यूज़िक बनेगा। स्पेशली कोई हाई लेवल की मिक्सिंग की ऐसी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी बेसिक सॉन्ग्स में। वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा ही अलग टाइप के सॉन्ग्स जिनमें कुछ ज़्यादा ही हाई टेक मिक्सिंग की ज़रूरत पड़ती है, बट फ़िलहाल ऐसे नॉर्मल सूदिंग सॉन्ग्स में इतनी ज़्यादा मिक्सिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। और यहाँ पे मैंने यूज़ किया है एक गिटार, जैसे एक गिटार का नॉर्मल स्ट्रम पैटर्न, इसमें स्ट्रमिंग सूट नहीं कर रही थी तो मैंने सिर्फ एक स्ट्रम पैटर्न कर लिया है। अगर हम साथ में सुने सबको।
खुली खुली लटों को सुलझाऊं मैं अपनी उंगलियों से, मैं तो हूँ इस ख्वाहिश में।
और यार आप लोग चाहते हो कि मैं इसका मास्टरिंग सेशन भी लाऊं कि मैंने इसे मास्टरिंग कैसे की, बेसिकली मिक्सिंग तो हो गई, उसके बाद मास्टरिंग में मैंने क्या-क्या चीज़ें यूज़ की हैं इसमें, तो वो भी मैं ट्यूटोरियल बना सकता हूँ। तो नीचे एक बार कमेंट्स में बता देना कि इसका मास्टरिंग का ट्यूटोरियल मुझे बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो बस हमारा नॉर्मल सॉन्ग ख़त्म हो गया है। एक बिल्कुल ही नॉर्मल सिंपल सूदिंग सॉन्ग था। बहुत ज़्यादा चीज़ें मैंने बहुत सारे सॉन्ग्स ऐसे ही बनाए हैं जिनमें मैंने हद मार के इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए, मतलब इतने ज़्यादा कि मेरा कंप्यूटर तक क्रैश होने आ गया था, इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स तक मैंने उनमें यूज़ किए हैं, ठीक है। तो उनकी बात हम फिर कभी करेंगे। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अभी दिखाने बाकी हैं जो मैंने बना चुका हूँ और जो ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, दूसरे लोगों के भी, तो उनकी मैं आगे चल के प्रोजेक्ट स्टडी दूंगा। पर नॉर्मली इस सॉन्ग को जाके सुनो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके सुनो, अपनी राय दो इस सॉन्ग के बारे में, कुछ कमी लगे अच्छा लगे तो वहाँ पे जाके कमेंट ज़रूर करना और मुझे बताना, फीडबैक ज़रूर देना, ठीक है, कि इसमें ये कमी थी, इम्प्रूव करो। यार मैं आज भी सीख रहा हूँ, हम सब हमेशा सीखते रहते हैं, ठीक है ना। तो कुछ ना कुछ तो इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा मैं, अगर वो कोई कमी निकलती है तो। फिलहाल जाके देखो और उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और इस चैनल पर अगर घूमते फिरते नए आ गए हो तो यार प्लीज़ इसको भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि सपोर्ट की ज़रूरत सबको होती है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जो भी म्यूज़िक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों, ओवर एंड आउट।